हैलो दोस्तों, केंद्रीय मंत्री jyotiraditya scindia की मां Rajmata Madhavi Raje Scindia का आज बुधवार 15 मई को निधन हो गया। वे करीब तीन महीने से दिल्ली AIIMS में भर्ती थीं। वे कुछ दिनों से वेंटिलेटर पर थीं। उन्हें निमोनिया और सेप्सिस नामक बीमारी थी। बताते हैं उन्होंने 9 बजे के लगभग अंतिम सांस ली। वे करीब 70 साल की थी। अंतिम समय में उनके पास उनका पूरा परिवार था। Rajmata माधवी राजे के निधन से ग्वालियर सहित पूरे देश में शोक की लहर है। सिंधिया परिवार के लोग और सिंधिया समर्थक गमगीन हैं। आइए जानते हैं नेपाल की एक राजकुमारी का राजमाता बनने तक के सफर के बारे में। दोस्तों, आपको बता दें कि नेपाल के शाही परिवार में जन्मी प्रिंसेस किरण राजलक्ष्मी के दादा शमशेर बहादुर सिंह नेपाल के प्रधानमंत्री भी रहे। ग्वालियर के सिंधिया परिवार की बहू बनकर प्रिंसेस किरण राजलक्ष्मी madhavi raje scindia हो गई। उनकी शादी ग्वालियर के महाराज पूर्व केंद्रीय मंत्री माधव राव सिंधिया के साथ 8 मई 1961 को दिल्ली में हुई थी। वैसे दोस्तों, Rajmata Madhavi Raje Scindia का अंतिम संस्कार ग्वालियर में सिंधिया परिवार की कटोरा ताल रोड स्थित छतरी पर किया जाएगा। सिंधिया महल के कर्मचारियों ने अंतिम संस्कार की तैयारी शुरू कर दी है। पति माधव राव सिंधिया की छतरी के पास चबूतरे का निर्माण किया जा रहा है। उनकी पार्थिव देश दिल्ली से ग्वालियर लाई जाएगी। जानकारी के मुताबिक कल गुरुवार को अंतिम संस्कार होगा, लेकिन अभी महल से इस संबंध में अधिकृत जानकारी नहीं आई है।